This is question 15 of Ncert exercise work power and energy. और क्वेश्चन कह रहा है illustrate the conservation of energy by discussing the energy changes which occur when we draw a pendulum bob to one side. देखो यहाँ पे ये एक pendulum bob है मेरे पास, ये बॉब है, ठीक। इसको मैं एक साइड ड्रॉ कर रहा हूँ, मतलब मैं इसको सपोज ये पॉइंट ए है, मैं इसको पॉइंट ए से उठाकर एक नई पोजीशन पे ले जा रहा हूँ। सपोज मैं इसको यहाँ तक ले गया, ये this is the new position of the pendulum bob, ठीक। When we draw pendulum bob to one side and allow it to oscillate, अब देखो यहाँ पे ये जो पॉइंट ए है इसको अपन बोलते हैं मीन पोजीशन, और सपोज मैं उसको उठा कर ले गया पॉइंट बी तक, पॉइंट बी को अपन बोलेंगे एक्सट्रीम पोजीशन। एक्सट्रीम पोजीशन मतलब अगर मैं बॉब को बी पर छोड़ दूँगा और जब वो ऑसिलेट करेगा तो वो ऑसिलेट करके वापस बी तक आएगा, बी के आगे नहीं जाएगा। तो मैं बी तक इसको उठा के ले गया। अब अपन ये मानते हैं कि पॉइंट ए पर बॉब जो है वो ग्राउंड स्टेट में है, मतलब उसकी हाइट अपन पॉइंट ए पर ऑलमोस्ट ज़ीरो मानते हैं। हाइट ज़ीरो मानते हैं मतलब पॉइंट ए पर मैं उसकी पोटेंशियल कितनी मान के चलूँगा, ज़ीरो। अब मैं इसको उठाकर यहाँ से यहाँ ले गया। अब आप अगर ध्यान से देखो तो I have taken this bob to a height H, suppose इसकी हाइट बढ़ गई, मतलब पॉइंट बी पर इस बॉब में कौन सी एनर्जी, सॉरी पॉइंट बी पर इस बॉब में कौन सी एनर्जी आ गई, पोटेंशियल एनर्जी। अच्छा, पॉइंट बी उसकी मैक्सिमम हाइट है, तो you can say that point B पर पोटेंशियल क्या हो गई, मैक्सिमम हो गई। अब मैं इसको उठा कर ले जा रहा हूँ, मतलब पॉइंट बी पर मैंने बॉब को पकड़ा हुआ है, मतलब वो रेस्ट पर है। रेस्ट पर है तो पॉइंट बी पर इस बॉब की काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी बेटा, ज़ीरो। तो कहने का मतलब कि पॉइंट बी पर बॉब की जो भी टोटल एनर्जी है वो केवल किसके कारण है, पोटेंशियल एनर्जी के कारण। अब मैं जैसे बॉब को छोड़ूँगा तो फिर क्या होगा, बॉब अपनी मीन पोजीशन की तरफ बढ़ेगा, मीन की तरफ बढ़ेगा तो उसकी हाइट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। हाइट कम होती जाएगी और उसकी रफ्तार बढ़ती जाएगी, मतलब potential energy will start getting converted into kinetic energy. और जब बॉब मीन पॉइंट पर आएगा तो यहाँ पे फिर से क्या होगा, मीन पोजीशन पे उसकी हाइट ज़ीरो हो जाएगी। हाइट ज़ीरो हो जाएगी मतलब वापस से ए पर पोटेंशियल क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। और अब इस पॉइंट पर रफ्तार मैक्सिमम हो जाएगी, वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। वेलोसिटी मैक्सिमम होगी तो काइनेटिक एनर्जी एट ए क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। या तो आप ये कह सकते हो कि जो पोटेंशियल एनर्जी बी पर थी वो अब पूरी कन्वर्ट हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी एट ए पर, और अभी टोटल एनर्जी आपकी सेम रहेगी। अब बॉब वापस इस तरफ जाएगा, ये ऐसा, it will again go like this.
और अभी पहले में वो सेम हाइट कवर करेगा, ठीक। ये यहाँ पर आ गया बॉब वापस से, सेम हाइट। फिर से क्या हो रहा है, फिर से वही चीज़ हो रही है। अब आपकी जब ये इस तरफ जा रहा है, इस तरफ है ना, इसको ए मान लिया, इसको पॉइंट सी मान लो, तो जब बॉब पॉइंट ए से पॉइंट सी जा रहा है वापस इसकी हाइट क्या हो रही है, हाइट इसकी इंक्रीज हो रही है। हाइट इंक्रीज हो रही है मतलब पोटेंशियल क्या होगी, डिक्रीज होगी। अब सी वो मैक्सिमम हाइट है जहाँ तक वो रीच कर सकता है, तो जब सी पर वो जाएगा तो उसकी पोटेंशियल क्या हो जाएगी, फिर से पॉइंट सी पर उसकी पोटेंशियल मैक्सिमम हो जाएगी, और पॉइंट सी उसकी मैक्सिमम हाइट है, सी से वो ऊपर नहीं जा पाएगा, मतलब सी पर उसकी वेलोसिटी क्या हो गई, ज़ीरो, तो पॉइंट सी पर वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ज़ीरो या मिनिमम। तो फिर से यहाँ पर काइनेटिक मैक्स थी और फिर से यहाँ पोटेंशियल मैक्स हो गई सी पर, तो सारी काइनेटिक किसमें कन्वर्ट हो गई, पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। So this is how you can illustrate the energy conservation in a bob. आप ये डायग्राम बना देना, आप एक्सट्रीम पोजीशन, ये देखो ए, ए, ये सॉरी ए आपकी मीन पोजीशन है और बी और सी आपकी एक्सट्रीम पोजीशन है, इस पे आप काइनेटिक और पोटेंशियल की वैल्यू डिनोट कर देना और बता देना कि भाई बी पर आपकी पहले एनर्जी क्या थी, पोटेंशियल मैक्सिमम थी, फिर वो बी से सी की ए की तरफ आया, जैसे वो बी की ए तरफ आया हाइट कम हो रही है, पोटेंशियल कम हुई, काइनेटिक बढ़ गई, फिर ए से वापस ऊपर जा रहा है, हाइट बढ़ रही है, पोटेंशियल बढ़ रही है, रफ्तार कम हो रही है, सी पर काइनेटिक जीरो हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप एनर्जी कंजर्वेशन बता सकते हो। अब उसके आगे देखो, why does the bob eventually comes to rest. Rest पर क्यों आता है? क्योंकि आपकी एयर में क्या प्रेजेंट है, एयर में प्रेजेंट है फ्रिक्शन। तो आप इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर का, ड्यू टू एयर फ्रिक्शन। अगर ये सवाल पेपर में आएगा तो ये चार या पाँच नंबर का सवाल आएगा। पहले पार्ट का मान लो दो नंबर कर देंगे, why does the bob eventually comes rest one number का हो जाएगा, what happens to its energy eventually one number का हो जाएगा, is it violation of law of conservation of energy, ये भी वन नंबर का हो जाएगा। ठीक है, तो रेस्ट में क्यों आ गया, due to air friction. What happens to its energy eventually, अब फ्रिक्शन से क्या प्रोड्यूस होती है बेटा, हीट। तो बॉब की सारी एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी और उसको कौन एब्जॉर्ब कर लेगा, एयर एब्जॉर्ब कर लेगी। तो अब मान लो कि जब मैं बॉब को उठाकर यहाँ पे ले गया, जस्ट सपोज मैंने उसको टेन जूल एनर्जी दी, टोटल उसकी टेन थी, तो जब बॉब रेस्ट में आएगा तो एयर भी हीट कितनी गेन करेगी, एयर भी टेन जूल हीट गेन करेगी। Energy can neither be created nor can be destroyed, we can only change its form. Last part कह रहा है is it violation of law of conservation of energy, तो ध्यान रखना आपका आंसर क्या होगा, no, law of conservation of energy कभी वॉयलेट नहीं होता। I hope it is clear to you. Thank you for watching.